दोस्तों नमस्कार, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों जैसे कि आपको पता है कि AITT 111 का रिज़ल्ट आ चुका है। रिज़ल्ट देखने के लिए काफ़ी बच्चे उतावले हुए हैं। सबसे पहले मैं उनको धन्यवाद दूंगा जिन जो बच्चे पास हो चुके हैं, ठीक है। और एक कमेंट ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों का ये आ रहा है 110 बी के जो बच्चे 111 में एग्ज़ाम दिए थे उनका रिज़ल्ट अभी साइट पे नहीं शो कर रहा है। इसके लिए DGT कंटिन्यू लगी हुई है, उनको देख लो कि अभी नए वाले पोर्टल पे या पुराने वाले पोर्टल पे रिज़ल्ट अपडेट कर देंगे। देखो, और सर्टिफिकेट को लेके काफ़ी बच्चों को परेशान है कि सर्टि सर सर्टिफिकेट डाउनलोड नहीं हो रहा है। तो सर्टिफिकेट के लिए आपको परेशान नहीं होना है, क्योंकि भी आप मार्कशीट डाउनलोड करो, DGT लगी हुई है, एक दो दिन में आपको सर्टिफिकेट भी अपडेट कर देंगे, ठीक है। आपको मैं बता रहा हूँ यहाँ पे कि आप रिज़ल्ट कैसे आप डाउनलोड करेंगे, अपना मार्कशीट कैसे डाउनलोड करेंगे। आप यहाँ पे कुछ नहीं करना है, सिंपल है। आपको ये लॉगिन का ऑप्शन दिख रहा है, लॉगिन पे यहाँ पे जाना है, ठीक है। लॉगिन पे जाने के बाद आपको यहाँ पे लॉगिन हम कर रहे हैं, आपको दिखा रहे हैं। यहाँ पे लॉगिन करते हैं, जैसे ही लॉगिन का पेज खुल जाता है, यहाँ पे ईमेल आईडी और पासवर्ड डालना है, ठीक है। मैं ईमेल आईडी और पासवर्ड डाल रहा हूँ यहाँ पे। यहाँ पे ईमेल आईडी और पासवर्ड मैंने डाल दिया है। ईमेल आईडी पासवर्ड डालने के बाद यहाँ पे आपको लॉगिन कर देना है। लॉगिन करने के बाद यहाँ पे पासवर्ड सेव को बोल रहे हैं, यहाँ पर हम पासवर्ड को कैंसिल कर दिए। यहाँ पे आप देखें, ये ऐसे ही आपका प्रोफाइल खुल जाएगा। प्रोफाइल खुलने के बाद आपको कुछ नहीं करना है। यहाँ पे जैसे हम डी, यहाँ पे डी टी सर्टिफिकेशन यहाँ पे ऑप्शन है, ये आई टी टी एक सौ, एक सौ, यहाँ AITT Exam का है। डी टी असिस्टेंट में हमें क्लिक करना है। डी टी असिस्टेंट पे हम क्लिक कर देते हैं। जैसे कि आप नीचे थोड़ा सा नीचे आना, जहाँ पे लिखा हो यहाँ पे देख लीजिए कॉन्टैक्ट कोड, और यहाँ पे फर्स्ट पास यहीं पे दिख जाएगा जो बच्चे पास है, जहाँ पे हम यस दे रहे थे, ये आईटीटी के लिए यस है। यहाँ पे कुछ नहीं करना है, आपको थ्री डॉट का ये ऑप्शन दिख रहा है, थ्री डॉट पे आना है। थ्री डॉट पे आने के बाद यहाँ पे थ्री डॉट पे आप आए, जैसे यहाँ पे दे दिया है, जिसका भी जैसे यहाँ पे दे रखा है कि सर्टिफिकेट का ऑप्शन नहीं दिया, हॉल टिकट का दिया है, यहाँ मार्कशीट, यहाँ पे डाउनलोड मार्कशीट का ऑप्शन दिया है, यहाँ पे डाउनलोड मार्कशीट का ऑप्शन पे क्लिक कर देना है आपको, ठीक है। ये मार्कशीट डाउनलोड हो गया, ये बोल रहा है कि इसमें जिसमें भी आपको डाउनलोड करना है आप डाउनलोड कर लीजिए। मार्कशीट यहाँ पे डाउनलोड हो गया है, आप ये देख लीजिए मार्कशीट इनके डाउनलोड हो गया है। ये, ये मार्कशीट डाउनलोड हो गया, ये देख लीजिए, मैं दिखाना नाम भी देख लीजिए। ये आई टी टी 111 के लिए इनका ये हुआ है, ये आई टी टी 111 में आप देख लीजिए। ये 19 फरवरी को इनका रिज़ल्ट अपडेट कर दिया गया था, ये बताया जा रहा है, ठीक है। ऐसे ही करना है, जैसे भी सर्टिफिकेट है या एक सौ सर्टिफिकेट के लिए अपडेट आता है, मैं आपको बता दूंगा कैसे डाउनलोड करना है कैसे नहीं। और मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ आप कि आगे से आपको क्या करना है, यहाँ पे आगे से आपको क्या करना है, कि अगर 110 वाले 110 बी वाले परेशान हैं तो उनको कोई दिक्कत नहीं है। पुराने वाले साइट पे जो अप्रेंटिसशिप होम करके है उस पर अपडेट जैसे भी आएगा मैं वीडियो लेके आऊँगा। ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ वीडियो शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।